फटे होट चेहरी की खुपसूर्ती को तो कम करते ही हैं दर्द भी बहुत देते हैं जब आपके होट फट जाते हैं तो इनसे ना केवल डेड़ स्किन सेल्स बलगे कभी कभी खून भी निकलने लगता है फटे होट आपके सुंदर्ता को बिगाड़ते हैं अगर आपको भी फटे होटों से लिकते हो रही है तो परिशान होने की जरूरत नहीं है कुछ घरेलो उपायों से आप होटों को कोमल और खोपसूरत बना सकती है तो चलिए जानते हैं कि हम अपने होटों के कैचे खोपसूरत बना सकते हैं पहला है हल्दी का इस्तेमाल होट फटने पर आप हल्दी से उनकी देखवाल कर सकते हैं एक चुटकी हल्दी को एक क्योथाई दूद में मिलाकर होटो पर लगाएं रोजाना रात को सोने से पहले ऐसा कर सकते हैं अगर आप कच्ची हल्दी को पीश कर इस्तेमाल करते हैं तो जल्दी आराम मिलेगा दूसरा है बादाम का तेल रात को सोने से पहले होटो पर बादाम का तेल लगाएं पाश मिट तक उलियों से होटो की मसाज करें इसे नमी अंदर तक पहुँचेगी और होटो के स्किन मुलायम होगी साथी होटो का रंग भी गुलाबी होगा तीसरा है नारियल का तेल का इस्तेमाल नारियल का तेल भी फटे होटों पर लगाने से फाइदा पहुंचता है आप अपने होटों पर रोजाना नारियल का तेल दीन में दो या तीन बार लगाए साथी रात को सोने से पहले भी इसको होटों पर इस्तेमाल करें इससे तोचा मुलायम होगी और होटो में दर्ध से भी आराम मिलेगा चोथा है, शहथ और शक्कर आप दो चुटकी शक्कर में दो बॉर शहथ को मिलाकर होटो पर सकरप की तरह से इस्तेमाल करें इससे होटो से निकलने वाली डेड स्किन से चुटकारा मिलेगा साथ ही होट भी मुलायम होंगे अगर आपकी होटों में भी क्रैक हो गए हैं या पिर दर्द होता है तो ये रेमेडी अपना कर आप अपने होटों को गुलावी और मुलायम बना सकते हैं